नमस्कार दोस्तों। दोस्तों सभी बेरोजगार साथी जो राजस्थान से कंपटीशन एग्जामों की तैयारी तैयारियां कर रहे हैं या एग्जाम दे चुके हैं, उन सब की नज़र बनी हुई है rajasthan highcourt पर। दोस्तों दोस्तों rajasthan highcourt 19 और 20 जनवरी को चार भर्तियों को लेकर है वो क्या करेगा, सुनवाई करेगा। दोस्तों साढ़े सत्रह लाख बेरोजगार जो बेरोजगार साथी है मेरे, उनके भाग्य का फैसला है जो 19 और 20 जनवरी को rajasthan highcourt में होगा। दोस्तों तो दोस्तों इसी को लेकर कौन कौन सी भर्तियां हैं जो highcourt में चल रही है उनके बारे में इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे। दोस्तों आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों राजस्थान की हर latest news के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों कौन कौन सी भर्तियां हैं जो highcourt के अंदर चल रही है और उनमें कौन कौन सी प्रक्रियाएं हैं वो दाव पर लगी हुई है। दोस्तों तो साढ़े सत्रह लाख अभ्यर्थियों का भविष्य दाव पर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि कौन कौन सी भर्तियां हैं जो highcourt के अंदर है। पहली भर्ती है दोस्तों वो है RAS भर्ती 2018। उसके बाद बात करते हैं कांस्टेबल भर्ती, उसके बाद प्री primary teacher भर्ती 2018 जिसकी सुनवाई भी 20 जनवरी को होनी है, और Reet भर्ती Reet 2021 का मामला भी highcourt में है, उसकी भी सुनवाई है जो कल होगी। दोस्तों तो करते हैं दोस्तों इनको एक एक के बारे में बात, कितने अभ्यर्थी है जिनका इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों RAS भर्ती 2018 है जिसमें 980 पदों पर यह भर्ती 2018 से चालू है। लेकिन दोस्तों नियुक्ति के मामले में मुख्य परीक्षा का परिणाम रद्द करने की एकल पीठ के आदेश को चुनौती देने वाले आरपीएससी एवं कार्मिक विभाग की अपील पर भी इसी सप्ताह सुनवाई होने की संभावना है। अपील में कहा गया है कि एकल पीठ के आदेश के पालना में कुल पदों के मुकाबले दो गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में शामिल करने पर करीब 700 अभ्यर्थी अधिक बुलाने पड़ेंगे। इससे न केवल चयन प्रक्रिया पूरी करने में ज़्यादा समय लगेगा और साक्षात्कार साक्षात्कार की जो गुणवत्ता है वो भी क्या होगी, प्रभावित होगी। वहीं आयोग RAS परीक्षा परिणाम के तहत RAS भर्ती का परिणाम परिणाम पूर्व से जारी करता आया है, इसलिए एकल पीठ का आदेश रद्द कर आरपीएससी को अभ्यर्थियों के साक्षात्कार लेने की मंजूरी दी जाए। तो दोस्तों अगले सप्ताह के अंदर जो RAS भर्ती 2018 है इसकी सुनवाई कोर्ट के अंदर हो सकती है। अब आगे देखते हैं दोस्तों कांस्टेबल भर्ती। कांस्टेबल भर्ती जिसको पहले जो मेरिट आनी थी वो जिले वाइज आनी थी, इसके बाद कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी, इसकी जो परिणाम है उस पर रोक लगा दी और पूर्ण संपूर्ण राजस्थान की एक ही मेरिट जारी करने की बात कही गई थी। इसी की सुनवाई होगी दोस्तों 20 जनवरी को। जो कांस्टेबल भर्ती 2019 की है इसकी कांस्टेबल भर्ती 2019 के पाँच हज़ार चार सौ अड़तीस पदों पर नियुक्ति के मामले में भी 20 जनवरी को सुनवाई होगी। 8 जनवरी को अदालत ने police कांस्टेबल भर्ती 2019 के जिलेवार अलग अलग परिणाम जारी करने पर अंतरिम रोक लगाते हुए राज्य सरकार व police प्रशासन को police प्रशासन को मामले में जवाब देने के लिए कहा था। तो यह है police कांस्टेबल। इसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों, जो एक बहुत लंबे समय से एक भर्ती चल रही है, प्री primary teacher भर्ती 2018, इसकी भी सुनवाई है वो कब होगी? 20 जनवरी को होगी दोस्तों। 1310 पदों पर नियुक्ति के मामले में दिल्ली व जम्मू कश्मीर सहित अन्य जगहों से एनटीटी कोर्स करने वालों को शामिल नहीं करने के मामले में सुनवाई 20 जनवरी को होगी। प्रार्थियों का कहना था उनके roll number cut off mark से भी ज़्यादा आ गए हैं। राज्य सरकार ने यह कहते हुए नियुक्ति से मना कर दिया कि डिग्री राज्य के बाहर से हैं। तो दोस्तों तीन भर्तियां आपके सामने हैं और चौथी भर्ती जिसकी तेरह लाख अभ्यर्थी है वो इंतजार कर रहे हैं कि इस भर्ती का क्या होने वाला है। Reet 2021 मामला, सुनवाई 19 जनवरी। खंडपीठ में 19 जनवरी को Reet 2021 के फर्स्ट लेवल मामले में सरकार की 11 जनवरी को जारी परीक्षा विज्ञप्ति, एनसीटी की 23 अगस्त 2010 की गाइडलाइन को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई होगी। अधिवक्ता कलीम अहमद खान व गीतेश जोशी ने बताया, एनसीटी की गाइडलाइन को असंवैधानिक घोषित करने की गुहार की गई है। गाइडलाइन ही गलत है तो उसके आधार पर Reet की विज्ञप्ति कैसे सही होगी। तो दोस्तों साढ़े सत्रह लाख अभ्यर्थियों का भाग्य का जो फैसला है वो 19-20 जनवरी को होने वाला है। दोस्तों आप सभी की इस पे नज़रें बनी हुई है और दोस्तों इसको लेकर कोई भी अगर जानकारी आएगी तो सबसे पहले मैं आपके पास पहुंचाने का प्रयास जरूर करूंगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, एक बार वीडियो को शेयर कर दो जो सभी को पहुंच जाए, जिनके भी दिक्कत बन रही है कि जो highcourt का फैसला है वो कब आने वाला है, कब आने वाला है, तो उनके पास भी ये सूचना पहुंच जाए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।